हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। इस क्वेश्चन में हम factorise करेंगे एक इक्वेशन को। इक्वेशन है x square minus thirty three x minus one zero eight is equal to zero. तो इसका हम factorise करेंगे। आप वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को। क्वेश्चन में हमसे बोला गया factorise x square minus thirty three x minus one zero eight is equal to zero. ये हमारे पास एक Quadratic equation है, इसको factorise करना है। ठीक है, सबसे पहले इसकी शुरुआत हम करेंगे यहाँ से 108 से। ठीक है, ये जो 108 है पहले इसका फैक्टर ढूंढेंगे और फैक्टर हम प्राइम factorisation मेथड से ढूंढेंगे। 2 से डिवाइड करेंगे, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, टू से डिवाइड करेंगे टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, अगेन थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री वन जा थ्री। अब यहाँ से आप देखो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, इतने का जो फैक्टर आ गया तो वो आ गया थर्टी सिक्स और ये बच गया थ्री एलोन। तो यहाँ पर एक फैक्टर लेंगे थर्टी सिक्स और एक फैक्टर लेंगे थ्री। थर्टी सिक्स में थ्री से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये मिलेगा वन जीरो एट और थर्टी सिक्स माइनस थ्री करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा थर्टी थ्री। ये थर्टी थ्री जो हमारा बी है उसकी वैल्यू है, मीन्स थर्टी थ्री के प्लेस पर हम इतना पुट कर देंगे थर्टी सिक्स माइनस थ्री। ठीक है, जहां पर थर्टी थ्री है वहां पर थर्टी सिक्स माइनस थ्री को पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं यहाँ पे x square minus thirty three x minus one zero eight is equal to zero. X square minus thirty six minus three into x minus one zero eight is equal to zero. अब मतलब देखो आपने थर्टी थ्री के प्लेस पर थर्टी सिक्स माइनस थ्री रख दिया, ठीक है, यहाँ पर अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे और साइन भी अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो जब भी बाहर माइनस साइन होगा तो इनके साइन चेंज होंगे। जैसे ये हो जाएगा x square minus into plus minus thirty six into x thirty six x minus into minus plus three into x three x minus one zero eight is equal to zero. अब यहां से आप x कॉमन कर सकते हो, तो जब आप x कॉमन करोगे तो यहाँ पर x रिमेन बचेगा माइनस थर्टी सिक्स और यहाँ से आप प्लस थ्री कॉमन कर लोगे तो यहाँ पर बचेगा x minus thirty six is equal to zero. आगे देखेंगे हम x minus thirty six, x minus thirty six same same है, इसको कॉमन कर लेंगे एक ब्रैकेट में, तो दूसरे ब्रैकेट में ये x बचेगा प्लस थ्री बचेगा, तो x plus three is equal to zero. वैसे तो अगर फैक्टर की बात करें तो एक फैक्टर ये होगा, एक फैक्टर ये होगा। अब इनको जीरो के इक्वल कराएंगे तो हमें रूट मिलेंगे, ठीक है। So x minus thirty six is equal to zero, so x is equal to thirty six और इधर मिल जाएगा x plus three is equal to zero, so x is equal to minus three.
तो एक आंसर हमारा आ गया x की वैल्यू माइनस थ्री और एक x की वैल्यू आ गया थर्टी सिक्स। तो ये दोनों हमारे इसके रूट होंगे। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिए आपकी क्या क्वेरीज है। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।